मीठे मीठे प्यारे प्यारे सभी भाई बहनों को ओम शांति। प्राणों से प्यारे बाप दादा को ओम शांति ओम शांति। आज पाँच मई दो हज़ार बाईस के ईश्वरीय महावाक्यों को शुरू करने से पहले मुरली का पॉइंट का एक्सपीरियंस के साथ शुरू करेंगे। इस संगम तट पर बैठी चलती हुई मैं अपने इस परमात्मा के दिए हुए दिव्य नेत्र से संगम युग पर बैठ, संगम तट पर बैठ मैं सतयुग के महाराजा महारानी को इस दिव्य दृष्टि से देख रही हूँ। मैं देख रही हूँ कि लक्ष्मी नारायण का श्रृंगार कुछ इस तरह से है। वहाँ कोई भी किसी के प्रति भी इस चित्र पर नज़र नहीं, बल्कि उस श्रृंगारित की हुई मूर्तियों को देखता है जो स्वयं इस संगम तट पर परमात्मा आकर जो कुछ भी देते, वह जो श्रृंगार इस संगम युग पर आकर करते, वह श्रृंगार वहाँ प्रालब्धि प्राप्ति के रूप में सभी उसे ही देखते, अर्थात भ्रकुटी के बीच विराजमान आत्मा ही निश्चय होकर रहते और अपना अपना शरीर लेकर पाठ बजाते, चाहे फिर दास हो, दासियाँ हो या कोई भी सतयुगी आत्मा हो, सभी सुख और सुख सुख ही देखते। कोई किसी को किसी तरह का दुख देने की चेष्टा भी नहीं करता, ना मुख से, ना कर्म से और ना संकल्पों से। ऐसी लक्ष्मी नारायण की श्रृंगार भरी मूर्ति को मैंने इस दिव्य दृष्टि से देखा और लक्ष्मी नारायण के महलों के सामने पुष्पक विमान खड़े रहते। सतयुगी लक्ष्मी नारायण जिनकी सुबह की शुरुआत कोई हाथों में मंदिर में जाने के लिए सजी थाल से नहीं, बल्कि अपने ही घर के पास लगे हुए प्रकृति के उस सौंदर्य को देखते, भ्रमण करते और वहाँ जो भी आत्माएँ आती वो चमकती हुई मस्तक में उस श्रृंगार को देख सभी मुस्कुराते और एक ही तालाब में शेर और बकरी पानी पीते हुए देखते, मोरों को नाचते हुए देखते। ऐसा सुंदर मनमोहक सीन इस संगम युग पर बैठ महाराजा महारानी का, लक्ष्मी नारायण का श्रृंगार उस दुनिया के कुछ एक पॉइंट को मैंने अपने इस ज्ञान चक्षु के नेत्र से देखा। अच्छा, आज मुरली 5 मई 2022 की है। ईश्वरीय महावाक्य बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम बाप की श्रीमत पर चलो तो तुम्हें कोई दुख दे नहीं सकता, कोई भी दुख नहीं दे सकता। दुख तकलीफ देने वाला रावण है जो तुम्हारे राज्य में होता नहीं। प्रश्न है, इस ज्ञान यज्ञ में तुम बच्चे कौन सी आहुति देते हो? उत्तर में बाबा ने कहा, इस ज्ञान यज्ञ में तुम कोई तिल जौ की आहुति नहीं देते। इसमें तुम्हें देह सहित जो भी है, जो कुछ भी है, वह सब आहुति देनी है, अर्थात बुद्धि से सब भुला देना है। इस यज्ञ की संभाल पवित्र रहने वाले ब्राह्मण ही कर सकते हैं। जो पवित्र ब्राह्मण बनते वही फिर ब्राह्मण सो देवता बनते हैं। गीत है, तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया। ओम शांति। बच्चे आए हैं बाप के पास। बच्चे ज़रूर आएँगे ही तब जब बाप को पहचान कर बाप कहेंगे, नहीं तो आ ही नहीं सकते। बच्चे जानते हैं हम जाते हैं निराकारी बेहद बाप के पास, उनका नाम शिव बाबा है, उनको अपना शरीर नहीं है, उनका कोई भी दुश्मन बन नहीं सकता। यहाँ दुश्मन बनते हैं तो राजाओं को मार डालते हैं। गांधी को मारा क्योंकि उनका तो शरीर था, बाप को तो अपना शरीर है नहीं। मारने चाहेंगे वह भी उसको जिसमें प्रवेश करता।
अर्थात ब्रह्मा बाबा को। आत्मा को तो कोई मार काट नहीं सकते तो जो मुझे यथार्थ रीति जानते हैं, उनको ही राज्य भाग्य देता हूँ। उन्हों राज्य भाग्य को कोई चला नहीं सकता, ना पानी डुबो सकता किसी भी हालत में। तुम बच्चे बाप से वर्षा लेने आए हो अविनाशी राजधानी का, जिसको कोई भी दुख अथवा तकलीफ़ दे ना सके। वहाँ तकलीफ़ देने वाला कोई होता ही नहीं। तकलीफ़ देने वाला है रावण। रावण को दस शीस भी दिखाते हैं। सिर्फ़ रावण दिखाते हैं, मदो, मंदोदरी दिखाते नहीं। हुँ? बाबा ने समझाया, पाँच विकार नर के, पाँच नारी के। तो बाबा कहते रावण को दिखा दिए, लेकिन मंदोदरी को नहीं दिखाया। सिर्फ़ नाम रख दिया है, रावण की स्त्री थी। तो यहाँ रावण राज्य में तुमको तकलीफ़ हो सकती है, वहाँ तो रावण होता नहीं। बाप तो है निराकार, उनको कोई मार काट नहीं सकता। तुमको भी ऐसा बनाते हैं जो तुमको शरीर होते भी कोई दुख ना हो सके। तो ऐसे बाप की मत पर चलना पड़े। बाबा ही ज्ञान का सागर है और कोई यह ज्ञान दे नहीं सकते। ब्रह्मा द्वारा सभी शास्त्रों का सार समझाते हैं, ब्रह्मा है शिव बाबा का बच्चा। ऐसे नहीं कि विष्णु की नाभि से ब्रह्मा निकला। अगर नाभि कहें तो शिव बाबा की नाभि कमल से निकला। तुम भी शिव की नाभि से निकले हो, बाकी चित्र तो सब रंग हैं। एक ही बाबा राइटियस है, रावण अनराइटियस है। अनराइटियस बना देते हैं, यह खेल है। इस खेल को तुम ही जानते हो। कब से रावण राज्य शुरू हुआ, कैसे मनुष्य गिरते गिरते गिर ही गए, ऊपर कोई भी चढ़ ना सके। बाप के पास जाने का जो रास्ता बताते, वह और ही जंगल में डाल देते हैं, क्योंकि रास्ता जानते ही नहीं है। बाबा के घर और स्वर्ग का, शांति धाम और सुख धाम। तो जो भी गुरु आदि हैं, सब हैं हठ योगी। घर बार छुड़ा देते हैं, बाबा छुड़ाते नहीं हैं। कहते हैं, पवित्र बनो, कुमार और कुमारी पवित्र हैं। द्रौपदी पुकारती है कि बाबा हमको बचाओ, हम पवित्र बनकर कृष्णपुरी में जाने चाहते हैं। कन्याएँ भी पुकारती हैं, माँ बाप तंग करते हैं, मारते हैं कि शादी करनी ही होगी। पहले माँ बाप कन्या के पाँव पड़ते हैं, क्योंकि खुद को पतित और कन्या को पावन समझते हैं। पुकारते भी हैं, हे पतित पावन आओ। अब बाबा कहते हैं, कुमारियाँ पतित ना बनो, नहीं तो फिर पुकारना पड़ेगा, तुमको अपने को बचाना है। बाबा आया ही है पावन बनाने, कहते हैं स्वर्ग की बादशाही का वर्षा देने आया हूँ, इसलिए पवित्र बनना पड़े। पतित बनेंगे तो पतित होकर मरेंगे, स्वर्ग के सुख देख नहीं सकेंगे। स्वर्ग में तो बहुत मौज है, हीरे जवाहरों के महल हैं, दास दासियों के पास भी बहुत ज़्यादा जवा हीरे जवाहरात होते हैं। ऐसा नहीं कि यदि आप महाराजा महारानी लक्ष्मी नारायण नहीं बने तो आप वहाँ जा कर के दुखी रहेंगे, बिल्कुल भी नहीं। वहाँ तो दुख रिंचक मात्र होता ही नहीं, तो प्रजा भी तैयार होनी है। तो बाबा कहते हैं स्वर्ग में तो बहुत मौज है, हीरे जवाहरों के महल हैं, वही राधे कृष्ण फिर लक्ष्मी नारायण बनते हैं। तो लक्ष्मी नारायण को भी इतना प्यार करना चाहिए। अच्छा, कृष्ण को प्यार करते फिर राधे को क्यों गुम कर दिया है? कृष्ण जन्माष्टमी पर कृष्ण को झूला झुलाते हो। माताएं कृष्ण को बहुत प्यार करती हैं, राधे को नहीं। और फिर ब्रह्मा जो कृष्ण बनने वाला है उनकी इतनी पूजा नहीं है। जगत अम्बा की तो बहुत पूजा करते हैं, जो सरस्वती ब्रह्मा की बेटी है। आदि देव ब्रह्मा का सिर्फ अजमेर में मंदिर है। अब मम्मा है ज्ञान ज्ञानेश्वरी, तुम जानते हो वह है ब्राह्मणी है, वह कोई स्वर्ग की आदि देवी नहीं है, ना कोई आठ भुजाएं हैं। मंदिर में आठ भुजाएं दिखाई हैं। बाप कहते हैं माया के राज्य में झूठ ही झूठ है। एक बाप ही सत्य है जो सच बताते हैं मनुष्य से देवता बनाने के लिए। उस जिस्मानी ब्राह्मणों द्वारा तो तुम कथाएं आदि सुनते सुनते इस हालत में पहुंच गए हो। अब मौत सामने खड़ा है। बाबा कहते हैं जब झाड़ की जर्जरीभूत अवस्था होती है तब कलयुग के अंत में कल्प के संगम युग पर मैं आता हूँ। मैं युगे युगे नहीं आता हूँ, मैं कच्छ मच्छ अवतार बारह अवतार नहीं लेता हूँ। मैं कण कण में नहीं रहता हूँ, तुम आत्माएं भी कण कण में नहीं जाती हो, तो मैं कैसे जाऊँगा? मनुष्य के लिए कहते हैं वह जानवर भी बनते हैं। वह तो अनेक योनियां हैं, गिनती कर, कर ही नहीं सकते हैं। बाप कहते हैं राइट बात। अब मैं तुमको समझाता हूँ, अब जज करो, चौरासी लाख जन्म सत्य है या झूठ?
इस झूठी दुनिया में सच कहाँ से आया? जिसे सच समझ रखा वो तो सब झूठ है। ये दुनिया ही रावण राज्य है, तो ये तो राम राज्य हो ना सके, झूठी दुनिया है। शरीर को अपना समझ रखा है, ये शरीर तो हमारा है ही नहीं, झूठी काया है। हाँ, इस तरह बाप समझाते हैं, इस झूठी दुनिया में सच कहाँ से आया? हुँ? सच तो एक ही होता है, बाप ही आकर सत्य असत्य का निर्णय करते हैं। माया ने सबको असत्य बना दिया है, बाप आकर सबको सत्य बताते हैं। अब जज करो, राइट कौन? तुम्हारे इतने गुरु गोसाई राइट या एक बाप राइट? एक राइटियस बाबा ही राइटियस दुनिया की स्थापना करते हैं। सच्ची दुनिया का मालिक जो है वही तो सच्ची दुनिया को बसाएगा ना। तो वहाँ बेकायदे कोई काम होता ही नहीं, वहाँ किसको विश नहीं मिलता। तुम जानते हो हम भारतवासी बरोबर देवी देवता थे, अब पतित बन गए हैं। पुकारते भी हैं, हे पतित पावन आओ, यथा राजा रानी तथा प्रजा सब पतित हैं। तब तो लक्ष्मी नारायण आदि को पूजते हैं ना। भारत में शिव, भारत में ही पवित्र राजाएं थे, अब अपवित्र हैं, पवित्र को पूजते हैं। अब बाबा आकर तुमको महाराजा महारानी बनाते हैं, तो पुरुषार्थ करना चाहिए। बाकी आठ भुजा वाला तो कोई है नहीं। अभी तक किसी ने देखा किसी की आठ भुजाएं चलती फिरती, कोई ऐसी मूर्ति को, कोई इंसान को, किसी को तीन नेत्र वाले को या किसी दस शीश वाले को देखा, या सिर्फ कथाओं में सुना पड़ा है? दंत कथाएं हैं वो, एक्चुअल में ऐसा कोई नहीं होता। कोई भी भगवान क्या बैल पर चौबीसों घंटे बैठ सकता है? अब कैलाशपुरी तो ऊपर है, अब कैलाशपुरी में कोई शरीर के साथ कैसे रह सकता है? नीचे गिर नहीं जाएगा। तो यह सब दंत कथाएं हैं और इन सबको सुनते सुनते मनुष्य आत्माएं नीचे ही गिरती आई हैं, क्योंकि जो सत्य है वो तो कोई जानता नहीं, और असत्य सुन सुनकर उस पर विश्वास कर कर के और ही नीचे गिरते गए और ना जाने क्या क्या बना डाला। तो इस तरह फिर नीचे ही आएंगे ना। अब जो ऊपर चढ़ाने वाला होगा वो आए तब तो फिर ऊपर चढ़ें। तो अब बाबा आकर तुमको महाराजा महारानी बनाते हैं। हम्म, तो पुरुषार्थ करना चाहिए, बाकी ऐसा कोई आठ भुजा वाला नहीं। लक्ष्मी नारायण को भी दो भुजाएँ हैं, वह भी इसीलिए चित्रों में ऐसा दिखाया कि यदि लक्ष्मी को आगे खड़ा कर दो भुजाएँ लक्ष्मी की और दो पीछे नारायण की ओर, नारायण आगे खड़े हुए तो नारायण लक्ष्मी, तो इस तरह से चार भुजाएँ दोनों की दिखाई, लेकिन एक्चुअल में दो भुजाएँ ही हैं। चित्रों में फिर नारायण को सांवरा, लक्ष्मी को गोरा दिखाते हैं। अब एक पवित्र एक अपवित्र कैसे हो सकता है सतयुग में भला? तो चित्र झूठे हुए ना। अब बाप समझाते हैं, राधे कृष्ण दोनों गोरे थे, फिर काम चिता पर बैठ दोनों सांवरे हो गए। एक गोरा एक सांवरा तो हो ना सके। कृष्ण को श्याम सुंदर कहते हैं, राधे को श्याम सुंदर क्यों नहीं कहते? और गीत भी बना दिए, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला। <laughs> तो बाबा कहते हैं यह फर्क क्यों रखा है, जोड़ा तो एक जैसा होना चाहिए। अभी तुम ज्ञान चिता पर बैठे हो, तुम फिर काम चिता पर क्यों बैठते हो? बच्चों को भी यह पुरुषार्थ कराना है। हम ज्ञान चिता पर बैठे हैं, तुम फिर काम चिता पर बैठने की चेष्टा क्यों करते हो? अगर पुरुष ज्ञान उठाता है, स्त्री नहीं उठाती तो भी झगड़ा पड़ जाता है। यह बाबा कहते हैं यज्ञ में विघ्न तो बहुत पड़ते हैं। यह ज्ञान कितना लंबा चौड़ा है। जब से बाबा आया है तो रुद्र यज्ञ शुरू हुआ है। जब तक तुम ब्राह्मण ना बनो तब तक देवता बन नहीं सकते। शूद्र पतित से पावन देवता बनने के लिए ब्राह्मण बनना पड़ेगा। ब्राह्मण की, ब्राह्मण ही यज्ञ की संभाल करते हैं, इसमें पवित्र बनना है। बाकी कोई तिल जौ आदि इकट्ठे करके नहीं रखने हैं, जैसे और लोग करते हैं। आफत के समय यज्ञ रचते हैं, समझते हैं भगवान ने भी ऐसा यज्ञ रचा था। बाप तो कहते हैं यह ज्ञान यज्ञ है जिसमें तुम आहुति डालते हो देह सहित, जो सब कुछ है आहुति देनी है बुद्धि से, पैसा आदि नहीं डालना है, इसमें सब कुछ स्वाहा करना है। इनके ऊपर एक कहानी है, दक्ष प्रजापिता ने यज्ञ रचा कहानी। अब प्रजापिता तो एक है, प्रजापिता ब्रह्मा, फिर दक्ष प्रजापिता कहाँ से आया? बाप प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा यज्ञ रचते हैं, वही दक्ष है, हाँ, ना कि दूसरा कोई। तो प्रजापिता, हम्म, तुम सब ब्राह्मण हो, तुमको मिलता है दादे का वर्षा।
तुम कहते हो, कहते ही हो हम शिव बाबा के पास आए हैं थ्रू ब्रह्मा। यह शिव बाबा की पोस्ट ऑफिस है। कौन? ब्रह्मा, मुख, है ना। चिट्ठी भी लिखो तो शिव बाबा थ्रू ब्रह्मा। अब शिव बाबा तो निराकार है, उसे तो शरीर है नहीं। अब जिसका शरीर लिया है, जिसके आधार है, जो पोस्ट ऑफिस है, तो उसी पोस्ट बॉक्स में तो आपको जाना होगा। तो चिट्ठी भी लिखो तो शिव बाबा थ्रू ब्रह्मा। जब परमात्मा से कोई बात करनी हो तो ब्रह्मा की मस्तक मणि को देख, ब्रह्मा के मुख को देखो। और जब शक्तियाँ लेनी हो तो डायरेक्ट ईश्वर से कनेक्ट हो। और जब भी कोई बात को जानना समझना है तो ब्रह्मा के थ्रू, है ना, पोस्ट ऑफिस। तो बाबा का निवास इसमें है। यह सब ब्राह्मण पावन बनने के लिए ज्ञान योग सीख रहे हैं। तुम ऐसे नहीं कहेंगे हम पतित नहीं हैं, हम पतित हैं, परंतु पतित पावन हमको पावन बना रहे हैं। और कोई मनुष्य मात्र पावन है नहीं। तब तो गंगा न स्नान करने जाते हैं। अभी तुम जानते हो कि एक सतगुरु बाबा ही हमें पावन बनाते हैं। उनकी श्रीमत है, बच्चे तुम मुझ एक के साथ अपना बुद्धि योग जोड़ो, जस करो, चाहे उन गुरुओं के पास जाओ, चाहे मेरी मत पर चलो, तुम्हारा तो एक ही बाप टीचर सतगुरु है। बेहद का बाप सभी मनुष्य मात्र को कहते हैं आत्माभिमानी बनो। देवताएं आत्माभिमानी होते हैं, यहाँ तो यह ज्ञान किसी में है नहीं। संन्यासी तो कह देते हैं आत्मा सो परमात्मा, आत्मा ब्रह्म तत्व में लीन हो जाती है। ऐसी बातें सुनते सुनते तुम कितने दुखी पतित बन पड़े हो। भ्रष्टाचारी पतित उनको कहा जाता है जो विकार से पैदा होते हैं। वह रावण राज्य में भ्रष्टाचारी काम ही करते हैं। फिर गुलगुल बनाने के लिए बाप को आना ही पड़ता है। भारत में ही आते हैं। बाप कहते हैं तुमको ज्ञान और योग सिखलाता हूँ। पाँच हजार वर्ष पहले भी यह तुमको सिखलाकर स्वर्ग का मालिक बनाया था, फिर से बनाता हूँ। कल्प कल्प में आता ही रहता हूँ। इसकी ना आदि है ना अंत है, चक्र चलता ही रहता है। प्रलय की तो बात ही नहीं। तुम बच्चे इस समय अविनाशी ज्ञान रत्नों से झोली भरते हो। शिव बाबा को कहते हैं बम बम महादेव। बम बम अर्थात शंख ध्वनि कर हमारी झोली भर दो। और शंख ध्वनि कौन सी शंख ध्वनि? ज्ञान की। हम्म। और उस पर फिर सारे शस्त्र शस्त्र दिखाए हैं ना, तो वो शस्त्र क्या है?
शंख ध्वनि होती है। फिर गीता एक हाथ में जो पुस्तक देखी आपने, है ना, वीणा पुस्तक धारी इस तरह से, तो वो ज्ञान है जिसे धारण करते हैं, है ना। और उसका सितार बजा बजा करके फिर पूरे जो भी आत्माएँ बाबा के बच्चे जो सतयुगी देवी देवताएँ आत्मा वो फिर इकट्ठा करना है ना उनको। तो इस ध्वनि, ये ध्वनि परमात्मा शंख बजाते हैं, फिर हम वीणा आदि बजाते हैं, फिर जो गदा है उसके ऊपर विकारों के ऊपर वजन रखा जाता है, है ना, जो परमात्मा ने दी है वो कहीं जाए ना। तो इस तरह से है ना, इतने सारे अष्ट शक्तियां हैं, इसीलिए फिर वो आठ भुजाएं दिखाई हैं, क्योंकि एक भुजा से तो, एक शक्ति से तो काम नहीं बनता। अच्छा, तो इस तरह यह तुमको सिखलाकर स्वर्ग का मालिक बनाया था, फिर से बनाता हूँ, है ना। बाबा कहते मैं कल्प कल्प आया और कल्प कल्प आता ही रहता हूँ, इसकी ना आदि है और ना अंत है ना। बाबा कहते चक्र चलता ही रहता है, इसका कोई खात्मा नहीं, प्रलय की तो कोई बात ही नहीं। तुम बच्चे इस समय न विनाशी ज्ञान रत्नों से झोली भरते हो। बाबा कहते हैं शंख ध्वनि कर हमारी झोली भर दो। नॉलेज बुद्धि में रहती है ना, आत्मा में ही संस्कार है, आत्मा ही पढ़कर इंजीनियर बैरिस्टर आदि बनती है। अभी तुम आत्माएं क्या बनेंगी? कहते हो बाबा से वर्षा लेकर लक्ष्मी नारायण बनेंगे। आत्मा पुनर्जन्म तो जरूर लेती है, यह समझने की बातें हैं ना। कोई को सिर्फ यह दो अक्षर काल में कान में डालो, तुम आत्मा हो, शिव बाबा को याद करो तो स्वर्ग की बादशाही मिलेगी। कितना सहज है। एक ही बाप सत्य बताते हैं, सबको सदगति देते हैं, बाकी सब झूठ बताकर दुर्गति ही करेंगे। यह शास्त्र आदि भी सब बाद में बने हैं। यह सब वह संगीता के काका मामा चाचा फूफा, इनसे आपको कभी भी प्रॉपर्टी नहीं मिलती। प्रॉपर्टी कौन देता है? बाप। तो बाप को ही याद करना पड़े, बाप के साथ ही रहना पड़े, है ना। तो मन बुद्धि से सदा उसे ही याद करना पड़े, तभी तुमको वो संस्कार आएंगे, उनके संस्कार आने के साथ साथ उनका वर्षा भी मिलेगा। और ऐसा नहीं अविनाशी बेहद का, है ना। तो इस तरह भारत का शास्त्र एक ही गीता है। कहते हैं परंपरा से यह चले आए हैं, परंतु कब से समझते हैं सृष्टि को लाखों वर्ष हुए। अच्छा, तुम बच्चे बाबा के लिए अंगूर ले आते हो, तुम ही लाते हो, तुम ही खाते हो, मैं नहीं खाता हूँ, मैं अभोक्ता हूँ। सतयुग में भी तुम्हारे लिए महल बनाते हैं, यहाँ भी तुमको नए महल में रखता हूँ, हम तो पुराने में ही रहते हैं। यह वंडरफुल बाबा है।
वाह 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 वाह। यह बाप भी है तो मेहमान भी है। बॉम्बे में जाए जो तो मेहमान कहेंगे ना, यूँ तो यह बहुत बड़ा सारी दुनिया का मेहमान है जो बहुत थोड़े समय के लिए आता है। और ये संगम युग जैसा श्रेष्ठ कमायु युग इस संसार के कल्प में सिर्फ यही श्रेष्ठ युग है। क्यों श्रेष्ठ है? क्योंकि आप ब्राह्मण हो ना हो, पूरी रीति आप कर्मातीत हो या ना हो, ब्राह्मणों की स्थिति नीचे ऊपर होती रहती है, इसीलिए ब्राह्मणों की माला गाई नहीं है। तो परमात्मा के गोद का, परमात्मा से संबंध जोड़कर उनसे मिलन मनाने का, ईश्वर जिसे पूरी दुनिया ढूंढ रही है, पुकार रही है, दुख से कराह रही है, वो सर्वशक्तिमान, वो बापों का बाप आपका हुआ, आपका हाथ थामा, तो वाह मेरा भाग्य, वाह, है ना। वो देखिए कि वो तो पुराने घर में ही रहते हैं, तुम्हारे लिए नया घर बनाते हैं। वह तो सारी दुनिया का बहुत बड़ा मेहमान है, इनको आने और जाने में देर नहीं लगती है। मेहमान भी वंडरफुल है। दूर देश के रहने वाले आए देश पर आए तो मेहमान हुआ ना, आते हैं तुमको गुलगुल फूल बनाए वर्षा देने, कौड़ी से हीरे जैसा बनाने। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, सबका साथी, सबका वंडरफुल बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार, पहला बाबा ने कहा अविनाशी ज्ञान रत्नों की धारणा कर शंख ध्वनि करनी है, सबको यह ज्ञान रत्न देने हैं। दूसरा, सत्य और असत्य को समझकर सत्य पर, सत्य मत पर चलना है, कोई भी बेकायदे कर्म नहीं करना है। वरदान बाबा ने दिया, बुद्धि को बिजी रखने की विधि द्वारा व्यर्थ को समाप्त करने वाले सदा समर्थ भव। सदा समर्थ अर्थात शक्तिशाली वही बनता है जो बुद्धि को बिजी रखने की विधि को अपनाता है। व्यर्थ को समाप्त कर समर्थ बनने का सहज साधन ही है सदा बिजी रहना। अपने लक्ष्य को इतना पक्का बना लो कि व्यर्थ के लिए कोई जगह ही ना रह जाए, है ना। कहते हैं ना, खाली दिमाग शैतान का, कुछ काम नहीं है, खाली दिमाग है, बिजी नहीं रखा अपने आप को, तो बस जो मन में आ रहा है सो कर रहे हैं। तो सदा बिजी रहना, इसलिए रोज़ सवेरे जैसे सोल दिनचर्या बनाते हो, ऐसे अपनी बुद्धि को बिजी रखने का टाइम टेबल बनाओ। बुद्धि को भी बिजी रखना है, बाबा कहते हैं। बाकी तो तुम रोज़ करते ही हो, सुबह उठना, जो भी प्रार्थना करना, फिर नहाना धोना, खाना बनाना, जहाँ जाना है जाना है, ऑफिस जाना है, कोई न्यू प्लेस में जाना है तो before two month one month before one day हम प्रिपरेशन कर लेते हैं ना, पूरा लिख लेते हैं दिनचर्या को। हाँ, भले एक पेन कॉपी में ना लिखें लेकिन दिमाग में तो लिख लेते हैं ना। तो ऐसे ही बाबा कहते हैं बुद्धि का भी टाइम टेबल बनाओ कि कितना टाइम हमें बाबा को याद करना है, कितने टाइम हमें मुरली के पॉइंट को याद करना है, कितने टाइम हमें उसके साथ कनेक्ट रहना है और कितने टाइम हमें इस चौरासी के चक्र को लगाना है, है ना। तो इस तरह बनाओ कि इस समय बुद्धि में इस समर्थ संकल्प से व्यर्थ को ख़त्म करेंगे। बिजी रहेंगे तो माया दूर से ही वापस चली जाएगी। आज का स्लोगन है, दुखों की दुनिया को भूलना है तो परमात्मा प्यार में सदा खोए रहो। दुखों की दुनिया को भूलना है तो परमात्मा प्यार में सदा खोए रहो। अच्छा, सभी भाई बहनों को ओम शांति, बाप दादा को ओम शांति। गुड नाइट बाप दादा, गुड नाइट ईश्वरीय परिवार।